हलो फ्रेंड्स हलो एवरिवन आज फिर एक नए वीडियो नए विश्य पे चर्चा करेंगे जैसा कि पीछे आप लोगों ने इस्टडी वाले सब्जेक्ट मोटिवेशनल देखे वैसे ही आज फिर से उनी की बात होगी किसी एक सब्जेक्ट पे चर्चा होगी तो जो लोग वीडियो देख रहे हैं जिन्होंने सब्क्राइब नहीं किया हुआ है अगर आप लोगों को वीडियो पसंदा है तो आप लोग लाइक करिए सब्क्राइब करिए कमेंट भी करिए और जिन लोगोंने सब्क्राइब किया हुआ है वो लोग प्लीज आप लोग गर वीडियो पसंद आए तो उसको कमेंट पर बताईए कि आपको वीडियो कैसा लगा जिस बिसे की हम लोग चर्चा आज करेंगे इस वीडियो में जिसकी चर्चा होगी वो है आदमी के कर्म कोई भी इनसान जन्म से सेस्ट नहीं होता अच्छा या बुरा नहीं होता है उसको स्रेष्ट बनाते हैं उसके कर्म जिस तरीके के उसके कर्म होंगे जिस लेबिल का ओवर करेगा उसी से उसकी पैचान होगी कोई जरू नहीं कि एक कोई बहुत बड़ा आदमी है जो बड़े घर में पैदा हुआ है गरीब घर में प से डिसाइड होते हैं अगर आच चाहे वो महत्मा गांदी हो एलबर्ट आइस्टीन हो अमताब बच्चन हो सचित दिंदुलकर हो जो भी लोग है देरुबाई अमबानी हो अगर ये स्रेष्ट माने जाते हैं लोग उनको याद करते हैं तो उनके कर्मों की वज़े से उस ल तो यही चर्चा यही मेन जो है और ऐसे भी दो ही पावर भग्वान ने आदमी को प्रोवाइट किये हैं एक है उसकी इंटेलिजनसी दिमाग और दूसरा होता है उसके कर्म तो जिस लेबल के होंगे उसकी वैलू उसका महत्तु भी उसी लेबल का होगा और जो सेस्ता उसक कर्म के बेस पे ही ना पी जाएगी और ऐसे भी कहा जाता है कि जो आदमी आता है दुनिया में वो खाली हाथ आता है वो खाली हाथ ही जाता है जब आता है तो अपने पिछले कर्मों की वज़े से और जो जाता है वो अपने किये हुए कर्म लेकर के जाता है तो आदमी की सेष्टा आदमी की पहिंचान उसके कर्मों से होती है ना कि उसके जाद से उसके धरम से या जिस परिवार पैदा हुआ है उससे होती है उसके कर्म जिस लेबिल के होंगे वो उसी के अंसार पहिंचाना जाएगा उसके सहस्ता भी उसी अमसार होगी थैंक्यू